सपने में नाओ में बैठना या सपने में नाओ की सवारी करना एक बहुत ही अच्छा सपना माना जाता है जो कि भविस्य में घटित होने वाली बहुत सी कीमती बातों की और ही इशारा करता है जिसको सपने में नाओ की विबिन अरस्थाओं के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में नाओ में बैटकर खुद को हवा की दिसा में ही यात्रा करते हुए देखता है तो यह सपना इसी बात की और संकेत करता है कि आप अपनी लाइफ में बड़ी ही आराम से अपने सपनों को सच कर लेंगे लेकिन अगर नाओ पानी की विपरित दिसा में चलाई जा रही हो तो तब यह सपना इसी बात की और संकेत करता है कि आपको अपने लक्षों को पाने के लिए काफी कड़ी मेहनत भी करनी होगी तब ही आप अपने कामों में सफल होंगे और अगर कोई व्यक्ति सपने में नाओ की सवारी किसी समुद्र में करते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और इसी बात की और संकेत करता है कि आपको जल्द ही अपने जीवन में बड़े अफसर प्राप्त होंगे और जिन में आपको सफलता भी मिलेगी और अगर कोई सपने में किसी मोटर बोर्ट में बैट कर यातरा करते हुए खुद को देखता है तो यह सपना जल्द ही किसी अच्छी यातरा पर जाने का ही संकेत करता है जिस यातरा में आपकी जान पहचान किसी ऐसे वेक्ती से होगी जो आपकी लाइफ में बहुत ही महत्पून रोल निभाएगा और अगर कोई सपने में किसी सांथ पानी में खुद को नाओ में अकेले ही बैठा हुआ देखता है तो यह सपना इसी बात की और संकेत करता है कि आपकी अध्यात्मिक यातरा अब शुरू हो चुकी है और जल्र ही आपको अपनी परेशानियों के हल मिलने वाले है तो यह थिस अपने में नाओ में बैठने से संबंदित कुछ सा अपने उरून के मतलब